क्या हाल है भाइयों, सब बढ़िया एकदम। तो आज के दिन सुपर खुश हूँ मैं। एक तो physics स्वयं थोड़े अगले वाले टॉपिक की आ गई है, और उससे भी ज़्यादा खुश हूँ आज की वीडियो के लिए, बहुत एक्साइटेड भी हूँ, मेहनत किया है थोड़ी ज़्यादा सी। तो इससे पहले वाली क्लास में हम इक्विपोटेंशियल सरफेसेस के बारे में पढ़ के आए हैं। आज के दिन एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक Electrostaticshielding हम पढ़ने वाले हैं। किसी भी conductor के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होता है और कैसे आप conductor के अंदर potential डिफरेंस बताते हैं, ये आज के दिन हम पढ़ेंगे। सेल से शुरुआत करेंगे और फिर conductors के लिए बढ़ेंगे। इससे पहले मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो दिखाने वाला हूँ, वो देखो और फिर लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। तो एक दिन मैं कार चला रहा था, चला नहीं रहा था, चलती हुई कार को शूट कर रहा था ऐसे ही रोड पे, और देखो इस कार के साथ क्या हुआ है। इस कार के ऊपर बिजली गिरी है, तो क्या हुआ होगा इस कार के अंदर आदमियों का? तो क्या लगता है आपको क्या हुआ होगा इन आदमियों के साथ जो गाड़ी के अंदर थे, जिनके कार के ऊपर बिजली गिरी थी? इस चीज़ को एक आदमी ने आर्टिफिशियली रेप्लिकेट किया और अपनी गाड़ी के ऊपर वॉलंटियरली एक बिजली घर में जाके उसके ऊपर बिजली गिरवाई। उसकी वीडियो हम देखेंगे इस वीडियो के एंड में। और आज के दिन हम पहले कुछ थ्योरी करते हैं और फिर इन सब के आंसर्स हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। आज के दिन का हमारा पहला टॉपिक है electric potential due to a thin spherical shell. एक थिन spherical shell है, उसकी वजह से अपने को potential बताना है। तो एक चार्ज कर दिया हमने इस सेल को, याद है ना शेल जिसकी थिकनेस बहुत कम हो रेडियस के कंपैरिजन में, हमने इलेक्ट्रिक फील्ड भी निकाला था इसकी वजह से। तो आज के दिन हम potential कैलकुलेट करते हैं। फील्ड याद है कितना आया था? फील्ड कितना लिखते थे हम? अगर इसका रेडियस आर है और यहाँ एक पॉइंट है आर, तो पहले केस के लिए हम फील्ड लिखते थे if R is greater than R, तो फील्ड क्या लिखा जाता था? ई इज इक्वल टू लिखा जाता था one upon four pi epsilon naught Q upon R square. Q जहाँ सेल के ऊपर चार्ज है और आर डिस्टेंस है, ये आर है और ये स्मॉल आर है। तो सबसे पहले यही केस कर लेते हैं potential के लिए भी, आउटसाइड सेल, और आउटसाइड सेल के लिए फील्ड आपको पता है पॉइंट चार्ज वाला ही है, सिमिलर टू पॉइंट चार्ज, तो potential भी पॉइंट चार्ज वाला हो जाएगा। अगर आपको डेराइव करना है तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं वैसे तो कि potential K Q by R होगा, पर अगर आपको डेराइव करना है तो डेराइव आप कैसे करेंगे? हमें पता है ई बराबर होता है minus D V by D R, तो डी वी कितना आ जाएगा? डी वी आ जाएगा minus E into D R.
तो टोटल पोटेंशियल अगर निकालना है तो इंटीग्रेशन करेंगे, माइनस ई डी आर का इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक, आर वन से आर टू तक। किसी एक पोजीशन आर वन से are to के बीच में अगर आपको पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है, अब फील्ड का एक्सप्रेशन आप इसमें रख देंगे तो delta V will be equal to, this will be change in potential, E, E का वैल्यू रख दिया K Q upon R square और इंटीग्रेशन में आ जाएगा one upon R square minus यहाँ इंटू डी आर, कहाँ से लेके कहाँ तक, आर वन से R two. So delta V will be equal to minus K Q minus one upon R, कहाँ से कहाँ तक, आर वन से R two, minus minus plus हो जाएगा तो delta V will be equal to K Q one upon R two minus one upon R one. तो क्या आ जाएगा यहाँ से, delta V will be equal to, delta V is V two minus V one, तो V two minus V one will be equal to K Q one upon R two minus one upon R one. और अब रेफरेंस दे देंगे, if V one is zero at R one is equal to infinity, तो we to आ जाएगा के क्यू अपॉन are to. ये किसी भी पोजीशन are पे जो पोटेंशियल है वो आ जाएगा के क्यू अपॉन are. तो इतना आ जाएगा spherical चार्ज की वजह से बाहर पॉइंट पे। अगर आपको सरफेस पे देखना है तो सरफेस पे क्या आ जाएगा, एट the surface, surface पे ये spherical shell, ये रेडियस और ये आर बराबर हो जाएंगे, तो पोटेंशियल को डायरेक्ट आप लिख सकते हैं के क्यू अपॉन are. तो इतना आ जाएगा अगर आपने we zero माना है R is equal to infinity पे। अगर नेगेटिवली चार्ज होगा तो क्या आ जाएगा, minus K Q upon R. तो ये शेल की वजह से पोटेंशियल, अगर ये शेल नेगेटिव चार्ज होती तब। अब अंदर कितना पोटेंशियल होगा, अंदर कितना होगा वो कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो ये आपने सेल, सेल के पूरा का पूरा चार्ज सरफेस पे है, अंदर कोई चार्ज नहीं होता है, और हम प्रूव कर चुके हैं ये गॉसियन सरफेस बना के कि अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होता है। तो अंदर किसी एक पॉइंट पे पोटेंशियल कितना होगा, let's say this point P पे अपने को पोटेंशियल चाहिए, तो इस पॉइंट पे पोटेंशियल कितना होगा, जबकि सरफेस पे जो पोटेंशियल है V is equal to है के क्यू अपॉन are, तो इस पॉइंट पी पे कितना पोटेंशियल होगा। किसी भी एक पॉइंट चार्ज को यहाँ से यहाँ तक लाने में कितना वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि ई ज़ीरो है यहाँ, तो इस सरफेस से इस पॉइंट तक लाने में कोई वर्क नहीं होगा, और अगर कोई वर्क नहीं होगा तो पोटेंशियल में डिफरेंस कितना आना चाहिए, that should be zero. तो इसका मतलब अगर इस पॉइंट पे पोटेंशियल we one है, इस पॉइंट पे पोटेंशियल we to है, तो V one minus V two should be zero. It implies that V one should be equal to V two. तो इसका मतलब किसी एक spherical shell के अंदर, inside a spherical shell Potential is similar to at its surface. जितना सरफेस पे potential, हर एक पॉइंट पे उतना potential, यहाँ उतना ही potential होगा जितना यहाँ है, यहाँ उतना ही potential होगा जितना यहाँ है, यहाँ उतना ही potential होगा जितना यहाँ है। और चूँकि हर एक पॉइंट पे यहाँ potential सेम है तो अंदर भी हर एक पॉइंट पे potential सेम होगा। तो ये एक spherical shell के अंदर potential हुआ। तो इनसाइड potential भी कितना मैं लिख सकता हूँ, inside potential will be equal to K Q upon R, उतना ही जितना कि सरफेस के ऊपर है। अब अगर हमें ग्राफ बनाने को बोला जाए, किस किस के बीच का ग्राफ, ग्राफ अगर अपने को बनाने को बोला जाए, graph between potential versus R, V versus R for a spherical shell, ये एक spherical shell है इसके लिए, इसकी रेडियस है आर, तो अंदर potential उतना ही होता है जितना सरफेस पे, तो यहाँ तक potential कांस्टेंट और इसके बाद में potential V one upon R के प्रोपोर्शनल, तो कुछ ऐसा ग्राफ आने वाला है। तो potential का V versus R graph for a shell कुछ ऐसा ग्राफ अपने को मिलेगा। अब अगर हमारे पास में एक spherical conductor है, ये बात ध्यान से सुनना, फॉर ए spherical conductor, एक spherical conductor के लिए as all the charge on a conductor, ये हम पहले ही प्रूव कर चुके हैं, रिजाइड्स ऑन इट्स सरफेस, इसका मतलब it implies that potential inside a spherical conductor is constant throughout and equal to potential on its surface. तो जो फॉर्मूले हमने इसके लिए निकाले हैं, एक spherical shell के लिए निकाले हैं, वही सेम potential के फॉर्मूले मैं एक spherical conductor के लिए लगा सकता हूँ। और अब मैं इस स्टेटमेंट को जनरलाइज भी कर सकता हूँ। कैसे? अगर हमारे पास किसी भी शेप का एक conductor है तो हमें पता है एक conductor के अंदर electrostatics में ई ज़ीरो होता है, In electrostatics E zero. अगर ई ज़ीरो है तो इसका मतलब V should be constant, V जो है वो कांस्टेंट होगा। ई ज़ीरो का मतलब we zero नहीं होगा, ई ज़ीरो का मतलब we constant. और कितना V होगा? जितना कि conductor की सरफेस के ऊपर है। तो किसी भी conductor के अंदर potential डिफरेंस नहीं होता है। कब? Electrostatics में। जब चार्ज मूव करेगा तो तब आप potential डिफरेंस बता सकते हो, पर electrostatics में आप कहते हो चार्ज रेस्ट पे है, और अगर चार्ज रेस्ट पे है तो ई ज़ीरो है, और अगर ई ज़ीरो है तो वी क्या होगा? कांस्टेंट। तो इन electrostatics ये बात बहुत ज़रूरी है कि electrostatics की मैं बात कर रहा हूँ, potential inside a conductor is constant. तो electrostatics में किसी भी conductor के अंदर जो potential होता है वो कांस्टेंट होता है, और there is no PD, कोई potential डिफरेंस नहीं होता है। तो एक conductor की अब हमने क्या-क्या प्रॉपर्टी पढ़ ली है electrostatics में। Conductor के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होता है, सारा का सारा चार्ज सरफेस पे होता है और potential में डिफरेंस नहीं होता है। सरफेस पे जितना potential उतना ही potential अंदर। एक चार्ज को यहाँ से यहाँ तक मूव कराने में जो वर्क डन होगा वो ज़ीरो होगा। और चूँकि conductor के अंदर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, तो conductor के अंदर अगर कोई चार्ज होगा तो उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा। तो हम ये कहते हैं कि conductor के अंदर कोई भी चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड से बचा रहता है, और इसे हम कहते हैं Electrostatic shielding. Electrostatic shielding क्या होती है? Inside a conductor there is no electric field, so there is no force on charge kept inside the conductor, and this is called electrostatic shielding. इसे हम कहते हैं Electrostatic shielding. तो conductor के अंदर किसी एक चार्ज को रख दो, वो उसके ऊपर चूंकि फील्ड नहीं है conductor के अंदर तो कोई फोर्स नहीं लगेगा, और इस चीज़ को हम कहते हैं कि वो चार्ज शील्ड हो गया है, और इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं Electrostatic Shielding. इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे वाइवा में क्वेश्चन पूछा जाता है।
Electrostatic shielding बहुत ही कमाल की चीज़ है। ये इतनी खाली आसान सी बात नहीं है कि ये एक conductor है और मान लो इसको आपने चार्ज दिया है और आपने इसके अंदर कोई चार्ज रख दिया, यहाँ कोई एक कैविटी है, खाली जगह है और आपने इसमें एक चार्ज रख दिया क्यू, और इस क्यू के ऊपर मैं कह रहा हूँ कि इस क्यू के ऊपर कोई फोर्स नहीं लगेगा, नो फोर्स ऑन क्यू। ये बात तो सही है क्योंकि यहाँ इस चार्ज ने अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं बनाया है तो इस क्यू पे कोई फोर्स नहीं लगेगा। पर ये चीज़ इससे बहुत ज़्यादा स्कोप की है। जैसे कि मान लो यहाँ एक पॉइंट चार्ज है, एक पॉइंट चार्ज हमने रख दिया है यहाँ, और यहाँ एक conductor है, ये एक conductor है, ये पूरा का पूरा एक conductor का हमने एक पीस लिया है और इस conductor के पीस के अंदर यहाँ हमने, यहाँ एक चार्ज Q1 है, यहाँ चार्ज Q2 है, इस तरीके से कि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस r है। तो मैंने आपको कहा कि इस conductor के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो ज़ीरो है इन ElectrostaticsL40Potential। ElectrostaticsL40Potential में इस conductor के अंदर ई ज़ीरो है। अब इस conductor के अंदर ई ज़ीरो कैसे होगा? ये Q1 तो यहाँ Q2 के ऊपर, अ, फील्ड बनाता है, हर एक चार्ज फील्ड बनाता है, तो अगर हर एक चार्ज फील्ड बनाएगा तो Q2 के ऊपर फोर्स भी लगना चाहिए। पर इस conductor के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो हो जाता है और ये Q2 इस बाहर रखे Q1 की वजह से भी कोई फोर्स फील नहीं करता है। वो कैसे होता है उसका मैकेनिज्म समझो। तो mechanism of electrostatic shielding, electrostatic shielding का मैकेनिज्म कैसे? यहाँ Q1 था, ये एक conductor था। अब हमें पता है एक conductor के पास में फ्री चार्ज होता है, तो ये Q1 इस पॉइंट पे, लेट से ए पॉइंट पे कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगा इस डायरेक्शन में, कितना? E due to 1 will be equal to K Q upon R square into R cap, इस डायरेक्शन में। अब इस conductor के पास में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और ये इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ भी बनेगा, यहाँ भी बनेगा, यहाँ भी, सब जगह बनेगा, ये तो पूरे स्पेस में बनेगा। ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस conductor के फ्री इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर फोर्स लगाएगा। There will be force on free electrons of conductor. और फ्री इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर अगर फोर्स लगेगा तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स के साथ क्या होगा? अगर ये चार्ज पॉजिटिव है तो इस तरफ नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, और इस तरफ चूंकि ओवरऑल conductor न्यूट्रल है तो इस तरफ इतना ही पॉजिटिव चार्ज। ओवरऑल इस conductor के ऊपर कुछ ना कुछ चार्ज डेंसिटी आ जाएगी अब अलग-अलग जगह पे अलग-अलग। अब ये जो चार्ज डेंसिटी है, ये चार्ज डेंसिटी भी यहाँ कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगी अपोजिट डायरेक्शन में। कितना इलेक्ट्रिक फील्ड बनाना चाहिए कि अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाए? तो ये जो conductor की चार्ज डेंसिटी है, electric field due to induced charge, इसे हम इंड्यूस्ड चार्ज बोलेंगे, इंड्यूस्ड चार्ज ऑफ conductor, कितना इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा इस पॉइंट पे? जितना इलेक्ट्रिक फील्ड conductor ने बनाया, जितना इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर वाले ने बनाया ई ड्यू टू वन, उतना ही इलेक्ट्रिक फील्ड ये जो चार्ज डेंसिटी है ये बना देगी अपोजिट डायरेक्शन में, जिससे कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो ये Electrostatic Shielding का मैकेनिज्म रहता है। इसका मतलब Electrostatic Shielding में अगर ये conductor है, इसके अंदर अगर आप चार्ज रखो तो इस पर चार्ज है उससे तो नेट फील्ड जीरो रहेगा। इसके अलावा अगर यहाँ भी आप कोई चार्ज रख दोगे तब भी इस क्यू के ऊपर जो फोर्स है वो जीरो रहना है, और तब भी इस conductor के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो जीरो रहना है। इस केस में जो ये क्यू इलेक्ट्रिक फील्ड बनाता है, ये जो चार्ज है ये वापस रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, इस तरीके से रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज इस conductor की सरफेस के ऊपर कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड conductor की सरफेस के अंदर जीरो रहे। और यही चीज़ हम कहते हैं Electrostatic Shielding है। इसीलिए अगर आप देखते होंगे जब प्लेन के ऊपर बिजली गिरती है, एक प्लेन के ऊपर अगर बिजली गिरे तो पूरा का पूरा चार्ज प्लेन की सरफेस conductor की बनी होती है, पूरा का पूरा चार्ज सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूट रहता है। अगर सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूट रहता है तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, तो अगर अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो तो अंदर बैठे हुए आदमी सेफ है। क्या कह रहे हो, विश्वास नहीं हो रहा? विश्वास नहीं हो रहा तो चलो खुद से ही देख लेते हैं। एक प्लेन सामने उड़ रहा है, ये गया, नहीं दिखी? इस सुहाने मौसम में खतरों से खेलता है एक और प्लेन। ओ, अभी भी उड़ता ही जा रहा है, देख रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ा है। और ये मैं आसमान की ऊंचाइयों में उड़ता हुआ एक खूबसूरत से मौसम में। ओ भाई लैंड करा दे भाई।
स्लो मोशन में देखो क्या मतलब खूबसूरत नज़ारा है।
तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो, अगर अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो तो अंदर बैठे हुए आदमी सेफ है।
प्लेन के थ्रू आउट निकल गई है और प्लेन इसके आगे फिर भी आसानी से मूव करता जा रहा है।
सिमिलरली अगर बिजली गिरती है।
तो शायद ये अब मेरे पॉइंट को प्रूव करने के लिए इनफ है कि किसी भी एक conductor के अंदर पोटेंशियल डिफरेंस ना होने की वजह से उसके अंदर अगर कोई चार्ज रखा जाता है तो उसके ऊपर कोई फोर्स नहीं लगता है और चार्ज मूव नहीं करता है, जिसकी वजह से इस प्लेन के अंदर बैठे हुए सबके सब आदमी एकदम सुरक्षित महसूस कर रहे होंगे, क्योंकि उनके ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो तो कोई चार्ज फ्लो नहीं होगा और करंट नहीं लगेगा। सिमिलरली अगर बिजली गिरती है और आपको बोला जाए कि आप कहाँ सेफ़ हैं, सेफ़ तो आप कहीं भी नहीं है अगर बिजली आपके ऊपर गिर रही है तो, पर फिर भी अगर आप एक गाड़ी के अंदर हैं तो वो बेटर प्लेस है रादर देन कि आप एक ओपन जगह में खड़े हैं या फिर एक पेड़ के पास खड़े हैं, उससे बेहतर है, क्योंकि गाड़ी की भी मेटल की सरफेस है, अगर इसके ऊपर बिजली स्ट्राइक करती है तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो रहना है इलेक्ट्रोस्टैटिक कंडीशन में, जब तक पूरा का पूरा चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा, बहुत क्विकली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, जिससे कि अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो, अगर अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो तो पोटेंशियल में डिफरेंस नहीं, अगर पोटेंशियल में डिफरेंस नहीं चार्ज फ्लो नहीं होगा, और अगर चार्ज फ्लो नहीं होगा तो कोई शॉक नहीं लगेगा। पर ये कब तक? जब तक बंदा इसके अंदर है, जब तक चार्ज पूरा लीक नहीं हो जाता। अगर आदमी ने ऐसा किया कि एक पैर यहाँ इसके कांटेक्ट में और दूसरा ज़मीन के कांटेक्ट में, तो ये जो चार्ज है ये चार्ज इसकी बॉडी के थ्रू ज़मीन में ट्रांसफ़र होगा और उस दौरान आदमी को शॉक लगने के चांसेस हैं। और गाड़ी के अंदर अगर आप हैं तो गाड़ी के अंदर ही रहें जब तक कि पूरा का पूरा चार्ज ये जो है जो सरफेस के ऊपर अभी बैठा है आपकी बॉडी के थ्रू नहीं जाना चाहिए, ये पूरा का पूरा लीक आउट नहीं हो जाता है। अगर आपको कूदना भी है तो दोनों पैर एक साथ जोड़ के कूदें ताकि आप गाड़ी के अंदर से अगले इंस्टेंट पे ज़मीन पे एक साथ टच करें, तो आप बच सकते हैं। तो ये conductor की कुछ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कंडीशन और electrostatic shielding.
When a thunderstorm forms, people's lives can be at risk.
We tell people when thunder roars, go indoors. What we mean is seek a safer shelter.
If you're ever caught out in a thunderstorm, one of the safest places to be is in a closed vehicle.
Many people believe the rubber tires on a car will keep them safe, but that's not true. It's the car's metal body that provides protection, as this high voltage experiment will demonstrate. A Tesla coil is the lightning simulator, an electrical transformer that discharges three quarters of a million volts of electricity, more than enough to kill.
Dr. Lisa Lazarek is an electrical engineer who's willing to sit in a car underneath the coil to prove that the metal body will protect her.
The electrical charge striking this car is going to conduct around the outside surface of the enclosed body, so I should be fine as long as I don't touch the metal of the car. But it's one thing to talk about the theory, and it's another thing to put it into practice. So I guess I'm ready.
The electrical charge flows around the metal body of the car and discharges harmlessly to the ground.
I'm fine. Uh, the theory has worked as expected. My feet are slightly tingling, and because I was nervous, my hands are still clamped together. But other than that, I'm fine.
तो ये Electrostaticshielding. अब इसके कुछ और एग्जाम्पल्स भी हैं जो petrochemicals ले जाते हैं हमारे ड्रम वगैरह, जो कंटेनर वगैरह होते हैं, तो उनके पीछे आपने देखा होगा एक लोहे की जो चेन होती है वो लटकी रहती है, क्योंकि जब वो एयर में चलते हैं तो एयर से रब होके उनकी बॉडी के ऊपर कुछ चार्ज बिल्डअप हो जाता है। आपने भी देखा होगा बाइक वाइक पे चलते हैं और अपने फेस को टच करते हैं, अपनी बाजुओं को टच करते हैं तो आवाज़ आती है। तो जो एक्सेस चार्ज बिल्डअप हुआ है वो ज़मीन में ट्रांसफ़र होता रहे, इसके लिए वो चेन लगाई जाती है। सिमिलरली जब प्लेन के ऊपर बिजली गिरती है तो वो चार्ज तो प्लेन के ऊपर है, वो धीरे-धीरे एयर में लीक होता रहेगा, पर कोई रिस्क ना हो, वो एक्सेस चार्ज प्लेन के ऊपर ना हो, जिससे कि अगर कोई टच करे बाद में, जब आप लैंडिंग के बाद जब आप उतर रहे हो, आपकी बॉडी के थ्रू वो ज़मीन में ट्रांसफ़र ना हो, इसके लिए क्या किया जाता है, जो प्लेन के tyres होते हैं उनमें रबर के साथ कुछ conducting मटेरियल्स मिलाए जाते हैं। वे एक ऐसे मटेरियल के बनाए जा सक बनाए जाते हैं जो कि conductors के होते हैं, जिससे कि जैसे ही ग्राउंड को टच करता है प्लेन, जो एक्सेस चार्ज बिल्डअप हुआ है या तो लाइटनिंग स्ट्राइक की वजह से या फिर एटमॉस्फेयर में रबिंग की वजह से, वो एक्सेस चार्ज ज़मीन में ट्रांसफ़र होता रहे। I hope अब आपको physics पे पहले से ज़्यादा भरोसा हो गया होगा और जो हम पढ़ रहे हैं वो कितनी खूबसूरत खूबसूरत चीज़ों को एक्सप्लेन करता है, ये आपको समझ में आ गया होगा। Electrostaticshielding में conductor के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होता है, इस चीज़ को हम फैराडे केज भी कहते हैं, ऐसा आपने वीडियो में सुना भी होगा। आज के दिन जो हमने सीखा है, कल के दिन इससे भी अच्छी बात सीखने वाले हैं। हमारे एरिया में भट्टे बहुत हैं, जो ईंट थापते हैं, ईंट बनाते हैं, वे भट्टे बहुत हैं। अब भट्टों की चिमनी के ऊपर देखा होगा आपने एक त्रिशूल लगा होता है, तो वो त्रिशूल का क्या काम है, हम ये पढ़ने वाले हैं। आज के लिए बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर दो और, और वीडियो को लाइक कर देना। Thank you very much.